Hello friends, welcome to my channel make a treat. आज हम बनाएंगे बिना प्याज और लहसुन के shahi paneer masala, जो देखने में जितना लजीज है खाने में उतना ही बढ़िया। तो चलिए इस बढ़िया सी recipe को बनाना शुरू करते हैं। shahi paneer masala बनाने के लिए सबसे पहले हम चार से पाँच टमाटर और एक अदरक का टुकड़ा लेंगे और चार से पाँच सूखी साबुत लाल मिर्च और दो टेबलस्पून काजू लेंगे और इन सभी चीज़ों को एक साथ मिक्सर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। टमाटर और अदरक को हमने रफली चॉप कर लिया है। फ्रेंड्स, ये लाल मिर्च हमारी ग्रेवी को स्पाइसी तो बनाएंगी ही, साथ ही उसमें एक अच्छा कलर भी ऐड करेंगी और काजू से ग्रेवी में थिकनेस आएगी। देखिए, अब इन सभी चीज़ों को पीस कर हमने इनका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम अपने shahi paneer masala का ड्राई मसाला तैयार करेंगे। ड्राई मसाला बनाने के लिए हम छः से आठ लौंग लेंगे, आधा जायफल का टुकड़ा लेंगे, दो बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा लेंगे और वन टीस्पून साबुत काली मिर्च लेंगे और इन सभी चीज़ों को एक कढ़ाई में ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जायफल को हम रफली चॉप कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए और इसे पीसने में भी आसानी हो। अब इन सभी चीज़ों को हम सिर्फ एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे और फिर इन्हें थोड़ा ठंडा करके मिक्सर में पीस लेंगे। हमारा ड्राई मसाला बनकर तैयार है। अब shahi paneer masala बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए हम कढ़ाई में दो टेबलस्पून घी लेंगे और घी जब गर्म हो जाएगा तो इसमें दो छोटी इलायची और दो तेज पत्ता ऐड करेंगे। जो हमने ड्राई मसाला तैयार किया था उसे ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे और इन सभी मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमने जो टमाटर की प्यूरी तैयार की थी वो ऐड करेंगे और इसे सारे मसालों के साथ अच्छी तरह मिक्स करते हुए भून लेंगे और फिर इसे ढककर लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए कुक होने देंगे। एक मिनट बाद इसे चेक करेंगे। देखिए, ये जो चिकनाई ऊपर दिखाई दे रही है इसका मतलब प्यूरी अच्छी तरह पक चुकी है। अब इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें दो टेबलस्पून फ्रेश थिक दही ऐड करेंगे और एक मिनट के लिए भूनेंगे। फ्रेंड्स, अगर हम गैस की फ्लेम को ऑफ ना करें तो दही के फटने के चांसेस रहते हैं। अब इसमें हम दो टेबलस्पून फ्रेश मलाई ऐड करेंगे और इसे भी लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए भूनेंगे। अब इसमें हाफ टी स्पून चीनी ऐड करेंगे, वन टीस्पून कसूरी मेथी ऐड करेंगे एक गिलास पानी ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकने देंगे। अब दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें 250 ग्राम चॉप्ड पनीर ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने कच्चा पनीर यूज़ किया है। आप चाहें तो पनीर को शैलो फ्राई या डीप फ्राई भी कर सकते हैं। पनीर के कुछ पीसेस हमने बचा लिए हैं जिन्हें हम बाद में ऐड करेंगे। अब इसमें हम हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करते हुए एक उबाल ले लेंगे। अब इस स्टेज पर हम इसमें जो हमने पनीर के पीसेस बचाए थे उन्हें ग्रेट करके ऐड करेंगे। क्वांटिटी में देखें तो ये टू टेबलस्पून ग्रेटेड पनीर है। इससे ग्रेवी में थिकनेस आएगी। अब इसमें थ्री टू फोर हरी मिर्च हम स्लिट करके ऐड करेंगे और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ढककर पकने देंगे। दो मिनट बाद इसे एक बार चलाएंगे ताकि ग्रेवी लग ना जाए। देखिए हमारी सब्ज़ी में कितना बढ़िया कलर आया है। अब इसे वापस से ढककर दो मिनट और पका लेंगे। फ्रेंड्स, अब हमारा shahi paneer masala बनकर तैयार है। अब इसमें बारीक कटा हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। लग रही है ना सब्ज़ी बिल्कुल लजीज। कोई कह सकता है कि इसे हमने बिना प्याज और लहसुन के घर पर बनाया है। तो आप भी इस टेस्टी recipe को बनाएं और इन्जॉय करें। और अगर ये recipe आपको हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, comment करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें।